असलाम अलेकूँ जी मैं चार साल की एसे सिंगिंग के काम में था और गाने गाता रहा था कवाली भजन फोक्स ओंग घरियाना में और 152 MLA N.P. हैं भारत के जिनके मैंने गाने गाये थे और जीते हैं कुर्मेंट में तीन बार नेशन में गोल्ड भी लेका आया था फोक्स सौंग में नाना थे वो सिंगर थे बहुत बड़े मेरे भी युमार दिया जाए चोड़ दिया जाए बोल तेरे साथ क्या सुलूक किया जाए वो सौंग होता था उनका कमपजिशन की हुई थी तो उन्ह 298 में मेरे अबबा का वक्त लगया है जमात गई उन्होंने बारे में बताया तो अबबा को नीद नहीं आती थी डाई बोतल सराव में जो नसा होता था वो टैبلेट खा के सोते थे तो जब यह जमात गई मास्टर हरुन साब गए मास्टर इफान साब मास्टर सुलूप साब यम्यवात के साथी गई जमात गई जमीन को बनाने वा आस्मान को बनाने वाला चांद को सूरज को सितारों को हवा उसके हुकम से चलती है तो अगर द़ाइ में आराम उताता तो अस्पिटल में 200 मरीज हुआ होते हैं तो सारे ठीक हो जैते हैं द़ाइ महाराम निया आराम के हुकम में है और नींद अल्ला के हुकम से नींद अल्ला के गैब के खजाने से आती है भूक अल्ला के गैब के खजाने से आती है जो मेरे अबा कोई बात बताई है उन्होंने तो फिर उनने का अब मैं बताओ क्या करूँ उनने का चलो तीन दिन अल्ला के रास्ते में चलो ह मालिक के बंदे हैं और सब आदम की उलाद है इसलिए आदमी को आदमी कहते हैं तो परमालन वाई तू हमारे साथ चल तो मेरे अबबा उनके साथ गए अलम्दुल्ला सोड़ा दिन तक उनको नीद ना आई सतरवे दिन लाने नीद दी टेबलेट वों सारी तुलुआ के चलेगे चलो अला के रास ते आए अला नीद देगा सतरवे दिन लाने उनको नीद दी आज 1998 से आज 2020 हैं कितने साल होगी आस तक लात नीद दे रखे उनके बाद में जब अल्ला ने वो इसलाम की तरफ आए इसलाम की तरफ उनका रुजान अल्ला ने किया हिदायत से नवाजे उनके बाद में चाचा ताओ परिवार इनका भी रुजान हुआ जब इसलाम की तरफ आए वो दावत देते रहे उनको तीरे दीरे 6-7 साल करीब होगे हमें भी तो मैं उस लाइन में था उस फिल्ड में कि जिना का तो मूल मंतर है गाना बजाना तो लड़कियों को डांस कराना नचाना वाहियात गाने-गाने तो समाज में सारक गवत काम था वो समाज को गलत मेंसी जाता था 7-8 साल पहले यहां दिली की एक जमात गई, इम्रान भाई गए, समीम भाई, और यह सारे साइन भाग की जमात गई, उखला की, इन्हों ने जा के कहा, भाई देख एक दिन जान देनी है, तो मैं इनसे बसता रहा, दस-पंदरा दिन तक मैं भगाता रहा इनको, भई हमारे मतायो मुल्ला ज से जादा, आज भी गाओं में सारे बड़े महबत के साथ रखते हैं, और रहते भी हैं, तो मैं उनसे कहने लगा भई, मैं नहीं आ सकता तुमारे पास, पंदरा बीस दिन तक मैं प्रोग्राम में हूँ, और मैं इनके चकर कटाता रहा है, सारी जमात के, तो यह विचारे ज जमात वाले डेली फोन करते रहे, हजरत आपकी जारत करने चाह रहे हैं, आपकी जारत करना, मैं कहता रहा है, जारत क्या करोगे, मैं कोई निजम दीन हो लिया थोड़ी हूँ, मेरी जारत करके कह लोगे, तो उन्हें न काजी नहीं एक बर आजाओ, मैंने एक गया इनके प मिलेगा, तो फिर मेरे दिल में अल्ला ने डाली, कि वो जो जमात के लोग थे, जो मुलाजी आए थे, और वो बेचारे तेरी मिन्नत कर रहे थे, और अल्ला के लिए कर रहे थे हो, और तू चल उन्हें के पास चल, मैं सीधा बैग उठा कर गया, बाईस किलोमेटर दूर मस मैं सोचता था कि मस्जिदों में आम आदमी नहीं जा सकता लेकिन हम तो सारे हिंदू मुस्लिम सभी जा रहे थे मस्जिदों, तो मैं देखा है सब चीज बदली होई पाई, तो उन्हें दस्तर खान बिचाया, खुजूर खिलाये, कुछ और पानी वानी पिलाया, फिर उन् लोगे, कि उन्हें ने का जी नहीं, परदादा तो था, मैंने का परदादा तो था, इसलिए मेरा दादा हुआ, दादा के बादा बाप हुआ, बाप के बाद में हम हुए और मेरे बाद मेरी अलाद होगी, इम्रान बाई ने का, अमीर साब जो हमारे थे, उन्हों ने का कि वह एक काम करो अब यह बता कि जैसे बगहर पर दादा के आपके दादा नहीं हो सकते तो सबसे पहला इंसान भी तो किसी ने पैदा किया होगा सबसे पहला इंसान एक मर्द और एक और एक औरत भी किसी ने पैदा किया मैवला वह किसी ने पैदा किया आदम पैदा किया अल्हा ने और माहुआ पैदा किया आदम की हम सब उलादे इसलिए आदमी को आदमी कहते है तो अगर उनको कोई ना बताता तो वो जहर खाके मर जाते पूरी दुनिया में एक एक इनसान थे एक मर्द और एक और अधम और हुआ अगर उनको कोई ना बताता पत्थर खा कर मर जाते उनको कोई ना बताता तो वो कैसे आपस में मिलते कैसे उलाद होती कैसे इनसान पैदा होते कोई तो है तो उन्होंने का आमना हाँ भई कोई है और वो अल्ला ही है इसने पैदा करे फिर उन्होंने समझाए कि जिस जमीन पर 12 लाग गुना बड़ा और सूरज से 10 अरब गुना बड़ा तारा 2 सुमार तारे एक तारे में खर्बो गलेक्सी एक गलेक्सी में 43,000 जमीन बढ़ सकती है तो बनाने वारा कितना बड़ा उसको अमिर साब में बताई उसको हम मुसल्मान कहते हैं अल्ला हुआ अकबर अल्ला बहुत बड़ा है कितना बड़ा है को वो सबसे बड़ा है वो अल्ला है तो इन्होंने जब ये बात मुझसे कही तो मैं वहाँ ठीक है थोड़ा सुकून पैदा हुआ कि हाँ एक पावर है एक ताकत है जो पूरी काइनात को चलाने वाली है और टाइम पर सूरज को निकालती है टाइम पर चांद को निकालती है सूरज को अगर वो अपने आप निकलता तो मैं भी कहता था भाई नहीं सूरज दे होता है चांद दे होता है तो उन्होंने का भाई इस चांद सूरज दे होता नहीं है अगर चांड में कोई अपनी ताकत होती है तो वह सुरस को निकलनें नहीं डेता वह कहता Mortemix और्थ गंटे में निकलेंगा wife हाँ वोई सही करैतika सूरह चाँद देरता नहीं है ये तो इनको चलाने वाली भी टाकत है वो असल है वो उल्ला है और वो अपने हुकम से इंचान शूरह को चलाता है में दिल में बात उत्री फिर मैंने पूचा हाँ भाई आगे क्या है हाँ अलला चला रहा है अमीर साब से मैंने पूछा, हमाने के बाद क्या हो गा ग इंने के बद गारागे का है, कैसे मालों कैंड़ जन्न्ट है, जप आगए, उन्हों ने nah Pयट में नहीं जानते थे यह गाड़ी चला होगा, इन्होंडा चला दोगा, रिकार, घाने गारा होगे, पता था, जी नहीं बुजरुकों सुनते थे, जैसी करनी वैसी वर्नी नामाने तो करके देख, जन्नत भी ए, जैन्म भी ए, नामाने तो मर के देख, हम खुद भी कहते थे, बहु एक आदमी गया, हो कहने लगा, उसने मिसआल मेरे से दी, बहु यह ज़ादा टैंसन ना ले आकरो, अमीर साथी ने कहा ज़्यादा टेंसन ना लो यह सब अल्ला का निजाम है तो हम पहले सुनाते थे बुजरुकों की वाकिए कि एक बुजरुक बोलता था हम सुनते थे गैर मुस्लिम भाईयों में सुनते थे बात जब सारे उस काम में लगे हुए थे गानी में जाने के कि एक साथी ने कहा एक बुजरुक से अल्ला वाले से कि यह जी सारा काम अल्ला ने गल्द कर रखा है अल्ला वाले ने कहा क्या कर रखा है गल्द काम कि देखो हाथ यह मूँ यहां लगा दिया तो इस मूँ को हाथ पे भी लगा देता अल्ला मैं उल्टे सुदे सवाल कर रहा था उस टाइप के कि वो मूँ को यहां लगा देता ऐसे ऐसे खाते रहते गड़ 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 चलता रहता सारा कोई टेंसन नहीं होती और अल्ला ने दो आख यहां लगा दी तो पीछ भी लगा जाता फोर्चूनर की तरह बैक साइड भी दीख जाती सारी उसना अल्ला वाले ने का नहीं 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 अल्ला ने सही कर रखा है वो आग़ चलागा आग़ जाकर उसने देखा तर्बूज लगे होगे तो उसने देखा बेल पर या पतली पतली बेल है और बीस बीस किलो के तर्बूज यह अल्ला ने सारा काम उल्टा कर रखा है के देखो सारा गरवर कर रखा है इतने बारी तरबूज उपर लगाने थे या पदली भेल में क्यों लगा दिये अब यह आगा गया तो काम के पेड़ पे देखा इसने कि इतना बड़ा पेड़ है उस पर छोटी से आम है इतना बड़ा नीम है उस पर छोटी सी निमोली है इतना बड़ा पीपल है उस पर छोटी सी बर्बंटी है फॉर छोटा से लग रहा है तो अल्ला ने सारे काम गल्द कर रखे उसने का अब वो चुपचा बैटकर सोक है काम के पेड़ के नीचे सो गया सोया तो उपर एक काम आमी टूटी हाँ अल्ला ने से तो ऐसे मेरे समझ माई कि जब उन्होंने बताया कि वे देखो अगर अगर अल्ला चाहता तुम्हारे नकूनों के बजाए दांत बढ़ाने स्टार्ट कर देता दांत बढ़ा जाता गरीब आदमी तुम तो और आगासवानी रेडियो पे भी था गाता था तो इतनी बात समझ में आ जाती है उन्होंनों और समझाई साइंस की उससे नजर से समझाया कि भई देखिए आख है इनके आखों के नीचे सुराख है इन सुराखों में पानी आता है आखों में बारा लाख लेणस आंकों में यह कि पनेदया बार लाख लेख permetów Мेरे बात समझ मैं आए यहां सच है मैंने उसका चलो और तीन दिन बाही तैन पिर मैं उन वहां साथियों को से भाई और भी जो मेरे जितने भी हिंदू, सिक, इसाई, जितने भी भाई है उन सब को बात बताओ चलके मेरे साथ अब वो गये जमात वाले साथ ही उनको सब को बात बता काए कि आपस में प्यार महबबत से कैसे बनोगे जब तक अल्ला का पता नहीं चलेगा फिर मैंने उनसे सवाल करा कि मरने के बाद जिंदा कैसे होगे तो उनोने बड़ा अच्छा तरीका बताया, अमीर साब ने तो तेरी उमर क्या है, तो मेरे उमर उस वक्त में थी 20 साल थी मेरी उस टाइम, 20-21 साल होगी तो उन्होंने का तरही उमर कितनी मवल है, किस साल तो एकी साल पहले तू कहा था, कि माँ के पेट में और माँ के पेट से पहले कहा था, कि माँ नहीं पता, तो उन्होंने का माँ के पेट से पहले तू था बाप की मरदाना ताकत में, और मरदाना ताकत से पहले कहा था बाप क पहले गेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग चाहे या आठ होगी तो तेरी माँ के पेट से पांच फूट की हाइट से और तू पांच फूट आठ इंच निकाल रखे है उस अला ने तो क्या मरने के बाद में तुझे मिट्टी बना के चाहे तू जल जा चाहे तू दफना दिया जाए या तू बहा दिया जाए तो वो अल्ला ताकत रखता है जो हवाओं से उठा के तुझे यहां तक पहुँचा सकता है वो तुझे मिट्टी बना के भी उठाने पर ताकत रखता है मेरे बात समझ माई के हाँ वही हाक है अब पढ़ाओ वही क्या है कलमा तो उन्होंने बताया के पढ़ा शदुलाई लाहिला वाशदुल्न मुहम्द अब्दुरू रसूलू मैंने पढ़ा पढ़ता रहा मैं फिर मैंने सारा आज इतना भी वाहियात काम थे गाने बजाने सब तोबा करता रहा जब हराम काम छोड़ दिया सारे तो एकदम घरवालों में प्रेशानी आगी घरवाले कहने लगे तो बाबाजी बन गया ये तो सारा काम छोड़ गया मैं कहने लगा बाबाजी नहीं बने में उनसे समझाया अब चाचा ताओ आउ आर्मी में है फोज में है वो बोक्सिंग बोक्सिंग मालने लगे प्यार महबत में उन्हें कहां बाबाजी बन गया तो अभी निकाह भी नहीं हो साधी भी नहीं हो तेरी और तु कहां उस चक्रों में पढ़ गया बात में करी यह बुड़ापे में मैंने कहा कि अगर जवानी मोत आगी तो उनकी बुद्धी सेंटर माई आए मेरे जो दोस्त थे क्लोज जो मेरे साथ उठना बैठना जिनका रहता था उनको एकदम हैरत सी बात लगी यार यह एकदम चेंज कैसे होगा उनका कालह पे इसकी डाड़ी काटेंगे पकड़ो तो उन भाईयोंने विच् blush पकड네 की ऐसे कोशिस काटने की करी नियत मैं दिल दिल में रोता रहा रहा है अनके दिल बदल बिचारों को पता Slim він कित्ज कि पटा नहीं है वो कहने हैं भाई बुरा मतमानी हम तो मजाक कर रे थे मेरे दिल तो दूक ही रहा था तो मैंने कहा का कर भाई कौई बातनी कल ये ना रहें कोई बात ने कर लें दें मजाक मैं एक जमात के पास जाना था मैं मआ गया डís गंटे बाद खबर पता चली कि जिस भाई ने डाड़ी पकड़ी थी उसका इंतकाल होगा उसकी नस्फटी दिमाग की और ओख खतम होगा उस दिन के बाद में मैंने डाड़ी काहत नहीं लगाया कि अल्ला की लिए रखी जब ऐसा जटका अल्ला ने दिखा दिया यह बहुत बड़ी मदद तोई मेरे साथ फिर जिन भाईयों से मैं डावद देता था यहरमसलिम भाई थे मेरे और भी हिंदु भाई भी थे उनसे मैं डावद देता यारी दोस्ती थी उनको बताता तोहीद के बरे में तो एक बड़ उनने काम है कि स्टेज पे जब तक मैंने गाना वजाना छोड़ा नहीं था तो मैं दाओद देखे आया इधर से एक ने कहा कि मेरी रीड की अड़ी में दर्द है तेरह अल्लाम उताकेता तो इसको ठीक करवा मैंने कहने लगा यार मैं तो कोई आयत कुरान की याद नहीं सूरत यार नहीं मैं सेयधा नहीं मैं बड़ा मूलाना नहीं मैं कैसे ठीक करूँ तो उनोंने कहा अगर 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 आवा करवा मेरे सुरह फातिया अलम्दुला रभी लालमीन जो कुरान की पहले आया तो या थी मैंने वो पढ़के दिल में रोके अला दूआ करी अला तेरे काम है अगर मैं इसलाम पर हक पे हूं सच पे हूं तो आज इसकी रिड़ की अड़ी ठीक कर दे कतरे से तुने ये बनाया ह तो ये ठीक करने वाला है अल्ला बहुत बड़ा है अल्ला ने तुरंत उसी वक्त में वो दस मिनट के अंदर ठीक कर दिया मेरा बड़ा एमान ताजा हुआ यकीन अल्ला की जाप पे जम्या ऐसी ऐसी बहुत सी तीन चार वाके हुए मेरा यकीन बनता गया है मैं दीरे दीरे मेरे बन تھे तो लाँने ख्वाब में दादी को दिखाया जमात में, लाग रास्ते में और बच्चा पेट में था एलिया कहे मैंने लाज़ता करी लाज़ UA मेरे लड़का होना चीव थैब तो लड़का रमजान में हो तो पहले रमजान में हुआ जुम्ह में हो तो जुम्ह में हुआ ये बहुत बड़ी मदद अल्ला की मेरे साथ हुई हाँ मेरी जिन्दगी में एक बहुत बड़ी मदद और अल्ला की हुई जब मैं जमात में था कि पहला बच्चा था चटे महीने में था मेरी अलिया के पेट में मैं जमात में आ गया था तो उधर फोन सारे बंद थे तो मैं जानसेट बेहेट में जमात में था उधर खबर पता चली कि बच्चा उल्टा होगा घर वाले कहने लगे तुझ अल्ला के रास्ते से आ जा जा दुबारा मैं दो रकात नमाज पढ़के वने बच्चा पैदा किया है उल्टा किया हो सिधा करने पर थागत रखता है अल्ला हुआ अकबर अल्ला ने बहुत बड़ी मदद दिखाई कि वो थोड़े ही देर बाद में खबर आई कि बच्चा सिधा होगा और एलिया भी ठीक होगी और वो ही बच्चा हुआ जुम्य के दिन पैदा हुआ रमज़ान में पहले रमज़ान में पैदा हुआ लड़का ही हुआ तो बहुत बड़ी बड़ी मदद थोई और अल्कलम टीवी के जरीए में आपको आप सब को जितने भी सुन रहे हैं साथी इन सब को बताना भी चाहता हूँ जैसे मेरी जिन्दगी में बदला हुआ आया अल्ला ने इसलाम के लिए नवाजा हिदायत दी और बड़े बज़र्गों की बड़ी नज़र रही मेरे उपर बड़ी मेहनत रही और मेरे उस्ताज रहे मिवाद के जिम्मेदार है मास्ट रहुह श्रिफान साब उनकी बड़ी महनत रही भाई इम्रान है उखला साइन बाग से समीम बाई हैं उनकी भी حضرت मॉलाना कलीम सिद्की साथ की सिद्की साब ने बड़ी महनत ही मेरे उपर हroth मुलाना speeding EM 001 भिखर, नाथ बर्कातु, उनकी बडी मेंट रही, उन बुजगों की सहोबत में आप लोग بी, क्यों वली अलाओं की इन बुजगों की जितने इनसान है, उन सब की फिकर लेके के हम सब भाई हैं, पूसले आधम की उलादे, उन अगों के वालए हैं.